शिवपुरी जिले में नोहरी बछौरा में विद्युत विभाग द्वारा क्षेत्र की लाइट काट दी गई और ट्रांसफार्मर उठा लिया गया, जिसमें क्षेत्र में 22 दिनों से लाइट न होने से नाराज क्षेत्रवासियों ने चाबी घर का घेराव कर दिया।
जहां उन्होंने एक ज्ञापन भी प्रबंधक के नाम दिया है, जिसमें उन्होंने जिक्र किया है कि 22 दिनों से क्षेत्र में लाइट न होने से उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ता है एवं विद्युत विभाग द्वारा उन्हें सिर्फ आश्वासन दिया जा रहा है। अब अगर उनकी सुनवाई नहीं होती है तो वह उग्र आंदोलन करेंगे। वहीं इस पूरे मामले में विद्युत विभाग का कहना है कि नोहरी बछौरा क्षेत्र में कुल 3,84,728 रुपए का बिल बकाया है, जिसके कारण लाइट काटी गई है। शिवपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट।
नाम है आपका?
गजराज कुशवाहा।
ये चाबी का घेराव कर रहे हो आप लोग, क्या कारण है?
साहब लाइट नहीं है गांव में 22 दिन से।
किस तरह का मतलब परेशानी झेलनी पड़ रही है?
सब परेशानी है, 2 महीने बाद बच्चों के पेपर है साहब, क्या करें, कोई सुनवाई नहीं है। रोज पर डे आ रहे हैं लोग, आ रहे हैं 10-10 25-25 काम छोड़ के। ये 50 लोग हैं, अगर कोई ये भी बता दे कि इनका बिल जमा नहीं है तो साहब हम जहाँ पे आएंगे नहीं कभी।
विद्युत विभाग का ये कहना है कि कुछ लोगों को बिल जमा नहीं है।
साहब पूछो ना किसका जमा नहीं है, पूछो ना यहाँ पे ये 50 लोगों का किसी एक से पूछ लो, एक का नाम बता दो उसका बिल जमा नहीं है, एक का बता दो यहाँ पे।
अगर आप लोगों की सुनवाई नहीं होती तो आगे क्या करने वाले हो?
साहब आंदोलन करेंगे, बच्चों को लाएंगे घर से, सबको लाएंगे,
किस तरह का आंदोलन रहेगा?
महिला आएंगी रोड पर उतरेंगे।
चक्का जाम करेंगे, महिलाएं बच्चे सबको लेके आएंगे। क्या करें साहब बताओ, कोई सुनवाई नहीं है। चुनाव टाइम पे 3-3 डीपी रखी गई थी हमारे यहाँ पे, गाड़ी में डीपी रख के घूम रहे थे, पूछ रहे थे साहब कहाँ पे रखना है, कहाँ पे रखना है। आज स्थिति है कि हमारे यहाँ पे डीपी 22 दिन से लोग परेशान हो रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं है।
भाई साहब क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जुगल यादव है।
आज आप लोगों ने चाबी घर पर घेराव किया है, क्यों करना पड़ा?
चाबी घर पे घेराव सर, हमारे वार्ड नंबर 1 में लगातार 22 दिन से लाइट नहीं है, ट्रांसफार्मर फूका डला है, इसलिए हम आज नहीं लगातार 22 दिन से ही करते आ रहे हैं घेराव, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई, इसलिए हम सब लोग आज उग्र आंदोलन पर उतरे आए हैं।
अगर आपकी सुनवाई नहीं होगी तो आप क्या करेंगे?
उग्र आंदोलन करेंगे, चक्का जाम करेंगे, कल हम जन सुनवाई में आवेदन देंगे। और हमारा जो विद्युत विभाग के यही साहब हैं, उन्होंने हमसे बोला है कि आप अपनी स्वयं निजी डीपी रखवा लो।
तो वजह क्या बताई जा रही है?
वजह बता रहे हैं कि आप लोगों के बिल जमा नहीं है। हमारे डीपी पर 100 या 113 कनेक्शन है, उसमें से इतने सारे लोगों के बिल जमा है, यानी कि 20 से 40% अपन निकालें तो बिल जमा है। और लिस्ट थमा दी है कि इस लिस्ट के हिसाब से आप अब बिल जमा कराओ।
दूसरी डीपी
अगर सर ये काम हम करेंगे तो विद्युत विभाग का क्या काम है, कर्मचारी क्या करेंगे?
कर्मचारी क्या करेंगे तो उन लोगों
और आज की कंडीशन में जो 22 दिन से डीपी खराब है, चुनाव चल रहा था विधायक जी का, तो उस टाइम ये 15 दिवस में लगातार 3 डीपी रखवा दी गई थी, रातों रात डीपी रखी हुई थी।
जब 3-3 डीपी रख दी थी
क्या उस टाइम बिल नहीं था? क्या उस टाइम बिल जमा नहीं था? पूरा बिल
इस संबंध में आपने विधायक जी से बात
एक महीने में 90 लाख
एक महीने में
नहीं की?
रुपए बिल हो गए हमारे गाँव में,
3 डीपी। जी सर, विधायक जी से बात करने की कोशिश की, लगातार 2 दिन से संपर्क में विधायक जी के, लेकिन विधायक जी का भी
विधायक जी से बात करने की कोशिश नहीं की?
मिल नहीं पा रहे।
मिल नहीं पा रहे हैं। ये इशू लगातार बढ़ता जा रहा है। ये वार्ड नंबर 1 बछौरा का मामला है,
बछौरा
नौरी बछौरा।
जी।
नौरी बछौरा का।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।